नमस्कार, मैं आपका मित्र सर्वमित्र। मसला है गाजीपुर बॉर्डर पर किसानों का बंदोबस्त देखने वाला है। कमाल कर रखा है किसानों ने, चाहे बात सिंघू बॉर्डर की करें, टीकरी बॉर्डर की करें या गाजीपुर बॉर्डर की। इस वक्त हम गाजीपुर बॉर्डर पर हैं। आठ महीने बाद क्या हालात हैं यहां पर वो हम आपको दिखाएंगे और जो कमाल कर रखा है वो हम आपको यहां दिखाने वाले हैं। ये कमाल देख लीजिएगा, ये सोलर सिस्टम लगा रखा है किसानों ने। इस सोलर सिस्टम को देखिएगा, मतलब आंदोलन के दौरान दिल्ली बॉर्डर के ऊपर जो इन्होंने फैसिलिटीज जो यहां पर कर रखी हैं वो देखने लायक हैं। मतलब आप देखिए सोलर सिस्टम, अगर लाइट आएगी खुद की लाइट किसानों ने तैयार कर दी है कि खुद की लाइट से हम काम चलाएंगे, क्योंकि कई बार ये ऐसा कि आ, लाइट जो है वो काट दी गई, तो फिर किसानों ने खुद का इंतजाम किया कि गर्मी तो है, धूप भी पड़ रही है, तो सोलर लगा दिया, तो मतलब खुद की लाइट भी ये इस्तेमाल करते हैं। और ऐसी झोपड़ियां तो आपने बहुत सारी देख ली होंगी, देख लीजिएगा, मतलब कमाल है ना। जैसे गांव में झोपड़ी मिलती है, बांस और ऊपर और एसी फिट कर दिया, तो ये एक नई टेक्नोलॉजी है, एक नया आविष्कार है, यानी कि शहरों में ही कर दिया है किसानों ने। कमाल का बंदोबस्त यहाँ गाजीपुर बॉर्डर पर अगर हम देखें तो जो झोपड़ियां बांस की वो वाली। और मेरे साथ लटवाल साहब हैं, आर्मी में इस वक्त गाजीपुर बॉर्डर पर जो सिक्योरिटी उसको देखरेख इनके हाथ में, मतलब पूरी सुरक्षा संभालते हैं और शुरू से ही मतलब ये संभालते आए हैं। लटवाल साहब से बात करते हैं। लटवाल साहब यहां पर आए तो हमने देखा कि कमाल कर रखा है किसानों ने, जो बंदोबस्त रहने वाला बात हो या ये व्यवस्था सोलर सिस्टम की बात करें या बहुत कुछ।
जी बिल्कुल, तार शुरू से ही किसान यहाँ पे जब से जमे हुए हैं तब से उन्होंने अपना इंडिपेंडेंट फैसिलिटी जितनी भी होती हैं सारी खुद का बंदोबस्त किया हुआ है। जितना भी खाना पीना है सब कुछ ट्रैलियों में गांव से आ जाता है। और जो लाइट बिजली का है समरसीबल लगा रखे हैं हमने यहाँ पे, सोलर लाइट लगा रखी है ताकि कोई शासन प्रशासन के ऊपर वजन ना पड़े। और वो अट्ठाईस तारीख को लाइट काट दी भी काट भी दी गई, उसके बाद अपना सारा का सारा मैनेजमेंट खुद कर लिया।
कमाल है, बात करेंगे, लेकिन ये दिखाइए सोनू, ये देखिए, है ना कमाल। साहब आठ महीने में अगर हम देखें तो शुरुआत में हम देखते थे यहाँ पर मेला लगा हुआ होता था, मतलब इतनी भीड़ थी कि पैदल गुजरना भी बहुत मुश्किल था। हालांकि इस वक्त गर्मी है सो लोग अंदर हैं, किसान अपनी झोपड़ियों में बैठे हैं, लेकिन आठ महीने के दौरान आपने इस आंदोलन को बहुत नज़दीक से देखा, यहीं देखा है। आठ महीने में क्या क्या मतलब आपको लगा है कि कैसे कैसे होता गया है आंदोलन यहाँ पे?
जी, शुरू से ही आंदोलन का हर दिन एक चेंज भरा रहा है, लगातार किसान संघर्ष कर रहे हैं, सरकार लगातार कुचलने का प्रयास कर रही है, अलग अलग षड्यंत्र सरकार द्वारा रचे जा रहे हैं, लेकिन ये किसानों की एकता ऐसी एकता है कि ये किसी भी कीमत पर टूट नहीं सकती। सीधा सीधा जो भारत सरकार है पूंजीपतियों के हवाले इस देश को कर चुकी है, ब्रिटिश शासन लागू करने की सरकार की नीयत है होगी।
लटवाल साहब, यहाँ पे मोस्टली यूपी के किसान बैठे हैं, उत्तराखंड के भी कुछ किसान बैठे हैं, हमने देखे शुरुआत में। आ, पूरे यूपी से आए हैं और अभी जो मिशन यूपी का ऐलान किया गया Rakesh Tikait की यूनियन की ओर से कि मिशन यूपी है कि ये लोगों के बीच में जाएंगे कि बीजेपी को वोट मत दो और चाहे किसी को मर्जी दो दो, कि मतलब बीजेपी को इनको इन्होंने हराना है। तो आपको क्या लगता है कि ये जो किसान आए हैं सारे यहाँ जो बैठे हैं, ये क्या पूरे यूपी के हैं और क्या ये मिशन यूपी का कितना प्रभाव मानते हैं कि थोड़े समय बाद ही अगले साल फरवरी में चुनाव होने वाला है यूपी में?
जी देखिए, यहाँ पे यूपी मिशन यूपी है, लेकिन पंजाब, haryana, बंगाल, राजस्थान, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु तक के लोग किसान यहाँ पे पहुँच चुके हैं और ऐसी रणनीति बनाई जा रही है कि एकदम इस बीजेपी सरकार को ध्वस्त कर देंगे हम, किसी भी तरीके से इस पूंजीपतियों की सरकार को हम अब आगे नहीं बढ़ने।
कि गाजीपुर बॉर्डर पर क्या कुछ इस वक्त है कि एक वो समय था जब आंदोलन की शुरुआत हुई थी, उस वक्त हम देखा करते थे यहाँ पर किस तरीके का मेला लगा हुआ था और एक अभी है, लेकिन किसानों ने बंदोबस्त जो किए हैं, जैसे जैसे चेंज होता गया समय या मौसम चेंज होता गया तो किसानों ने कमाल का बंदोबस्त यहाँ पे खड़ा कर दिया है। मतलब जो जितनी फैसिलिटीज़ हो सकती थी वो सारी यहाँ पर अरेंज कर दी है और खाने पीने का तो खैर शुरू से ही रहा है। तो ये रिपोर्ट हमने आपको दिखाई है गाजीपुर बॉर्डर से। हम दिखाना चाहते थे कि आठ महीने बाद ये आंदोलन कैसा है दिल्ली के बॉर्डर पर। इससे पहले सिंघू की, अब गाजीपुर बॉर्डर की, टीकरी बॉर्डर की भी सारे हालात हम आपको दिखाने वाले हैं ताकि आपको पता चले कि अभी जो किसान आंदोलन है, जो किसान वहां पर डटे हुए हैं, जो उनका बंदोबस्त है वो कैसा है। तो आपने इस रिपोर्ट को देखा है, आपने सब कुछ देखा है, आपने इस पर अपनी राय देनी है। कमेंट करके आपने इस वीडियो पर अपनी राय देनी है। अभी आपको क्या लग रहा है, आठ महीने का आंदोलन, किसानों का बंदोबस्त, मिशन यूपी, इन सब बातों पर आपने अपनी राय ज़रूर दे देनी है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों ने शेयर कर देना ताकि सभी तमाम किसानों तक पहुंचे पूरे देश में और वो भी अपनी राय दे सकें। और चाहते हैं कि अगर ऐसी रिपोर्ट आप तक पहुंचती रहे तो फिर इस चैनल को यानी The Masla को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो करना ना भूलिएगा ताकि जो अगली रिपोर्ट है वो आप सब देख सकें। धन्यवाद, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राम राम।